भारतीय जनता पार्टी से एमएलसी की प्रत्याशी निर्मला पासवान जी हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं, बात करते हैं। मैम, आज बहुत बड़ा दिन है, काफ़ी सम्मान दिया भारतीय जनता पार्टी को, पार्टी ने आपको, क्या कहेंगी भाजपा के लिए और ये किन मेहनत का नतीजा है जो आज आपको इस मकाम पे पहुंचाने की कोशिश की गई?
भारतीय जनता पार्टी मेरा घर, मेरा परिवार है। मैं एक छोटी सी कार्यकर्ता और मैं जिस तबके से आती हूँ, अनुसूचित वर्ग से और दलित समाज से, उस तबके को भारतीय जनता पार्टी ने उठा के आज मतलब एमएलसी का प्रत्याशी बनाया है। इसके लिए मैं भारतीय जनता पार्टी का तहे दिल से, मतलब शब्द ही नहीं है कि मैं भारतीय जनता पार्टी को, माननीय केशव प्रसाद भाई साहब को कैसे धन्यवाद दूँ, केंद्रीय नेतृत्व को, UTTAR PRADESH सरकार के नेतृत्व को, सभी को।
तो केशव मौर्य जी का कोई ख़ास कुछ लगाव है क्योंकि यहाँ पे मिलने के लिए आई हैं आप? सबसे पहले मुझे लगता है यहीं आएंगी, जबकि 11 बजे आप लोगों को भारतीय जनता पार्टी कार्यालय पहुँचना था।
जी। अ, केशव भाई साहब से इसलिए लगाव है कि 25 सालों से भाई साहब से लगाव है, भाई साहब के पास ही मैं रहती भी हूँ और हम लोगों का बहुत दिन से, मैं जब एक कार्यकर्ता थी, भाई साहब एक कार्यकर्ता थे, तभी से हम लोगों का जुड़ाव है, तो वो तो जायज़ सी बात है। और मैं भैया को राखी भी बांधती आई हूँ और ये रक्षाबंधन का मुझे
आशीर्वाद लेने आई थी आज अभी?
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
नामांकन में शामिल होंगे, कौन-कौन लोग शामिल होंगे? मुख्यमंत्री जी भी रहेंगे?
ये आप अगर रहेंगे तो आप देख लीजिएगा <laughs> प्लीज़ भैया।
अच्छा, क्या रहा राजनीतिक सफ़र आपका, शुरुआत कहाँ से हुई है आपकी, ये जानना बहुत ज़रूरी है।
मैं उन्नीस सौ बानवे में मैंने राजनीति की शुरुआत की थी, लगभग तीस साल हो रहे हैं जब बाबरी मस्जिद गिरी थी, उसी समय श्याम सुंदर जी दुबे जी ये हैं, ये मंडल अध्यक्ष थे और मुझे उपाध्यक्ष बनाया था, तभी से मैं बराबर सीढ़ियाँ चढ़ती चली गई। निर्मला देवी थी तब, आज भारतीय जनता पार्टी ने मुझे जहाँ बैठाया है, मैं निर्मला पासवान, तीस सालों का मुझे मेहनत का फल मिला है। मैं एक कार्यकर्ता हूँ, मैं दलित समुदाय से आती हूँ और मैं भारतीय जनता पार्टी को, मतलब मेरे पास बिल्कुल भी शब्द नहीं है कि मैं भारतीय जनता पार्टी का कैसे शुक्र, मतलब शुक्रिया अदा करूँ।
तो केंद्रीय नेतृत्व की तरफ से आपको इंटीमेशन दिया गया था पहले, या कि अभी जो कोर कमेटी की बैठक हुई उसी में सब कुछ तय हुआ?
भैया मुझे कुछ भी नहीं मालूम था कहाँ से क्या हुआ कैसे नहीं, बस दो दिन पहले ही मुझे पता चला कि आपका एमएलसी प्रत्याशी में नाम आ गया है और मुझे पहले से कोई चीज़ नहीं जानकारी थी।
क्या क्या अपेक्षाएं जनता की पूरी करेंगी, क्या अपेक्षाएं हैं आपके क्षेत्र में जनता की खासतौर पर?
जो भारतीय जनता पार्टी ने हमें एक प्रत्याशी बना के हमसे जो अपेक्षा रखी है, उस अपेक्षा पे मैं जनता के लिए, मैं भारतीय जनता पार्टी के लिए पूरी खरा उतरने की कोशिश करूंगी।
बातचीत के लिए शुक्रिया। आपने सुना निर्मला पासवान जो कि एमएलसी की प्रत्याशी बनाई गई हैं और आज इनका नामांकन होना है। 12 बजे विधानसभा के सेंट्रल हॉल में नामांकन किया जाएगा। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, दोनों डिप्टी CM Keshav Prasad Maurya और ब्रजेश पाठक, इसके अलावा प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह सहित भारतीय जनता पार्टी के तमाम बड़े नेता उसमें शामिल होने जाएंगे। कैमरामैन श्रवण कुमार के साथ सीमाब नकवी, Bharat Samachar, लखनऊ।